हेलो बच्चों, कैसे हो सब लोग? बच्चों मैं Manish, team physics CLC Sikar. तो जैसा कि आप सबको पता है, आईआईटी का एग्ज़ाम अब सिर पे आ चुका है, समय बहुत कम है, थोड़ी सी टेंशन ज़रूर हो रही होगी, थोड़ा स्ट्रेस का माहौल ज़रूर होगा आपके बीच, लेकिन ऐसे समय में आपको बच्चों कूल रहना है। जितना आपने पढ़ा है उसको शॉर्ट रिवाइज करना होगा, रिवीजन बहुत ही इंपॉर्टेंट है। इसके अलावा देखो यहाँ पर आपको अपनी डाइट का ख्याल रखना, अपने सेहत का ख्याल रखना है और नींद पूरी करनी है, क्योंकि कई बार ऐसे समय में क्या होता है, बच्चे ओवरनाइट स्टडी करते रह जाते हैं, उनकी नींद पूरी नहीं होती और एग्जामिनेशन हॉल में उनको काफ़ी टेंशन का मतलब ऐसा माहौल क्रिएट हो जाता है आपके लिए कि आप इजी से इजी क्वेश्चंस में गलतियां कर देते हो। तो ऐसी चीज़ों से बचने के लिए आपको थोड़ा सा कूल रहना है और जो चीज़ें मैंने कही, आपको अपनी नींद पूरी करनी है बच्चों, खाने खान पान का ख्याल रखना है, सेहत का ख्याल रखना है, ठीक है। तो दूसरा एक और इम्पोर्टेंट पॉइंट जो मैं बार बार बोलता हूँ, एग्जामिनेशन हॉल में आपको टाइम मैनेजमेंट ये ध्यान रखना है इस बात का, और दूसरा एक्यूरेसी, जो भी क्वेश्चंस आप सॉल्व कर रहे हो, ठीक है, बिल्कुल एक्यूरेसी के साथ, उसमें मिस्टेक्स ना हो, इस चीज़ का आपको ख्याल रखना है। और डेफिनेटली आपका रिजल्ट आएगा, अच्छा रिजल्ट आएगा। टीम PHYSICS CLC और पूरे हमारे इस CLC परिवार की तरफ से आपके लिए यही शुभकामनाएं और उम्मीद करते हैं हम लोग बच्चों कि आपका रिजल्ट जरूर आए, अच्छा आए, ठीक है। तो आज के इस वीडियो में बच्चों हम लोग DCM test series major three physics advance का सॉल्यूशन करने वाले हैं। तो जैसा कि आप सबने एग्ज़ाम दिया होगा और मुझे लगता है कि आपके पेपर बहुत ज़्यादा कॉम्प्लिकेटेड नहीं थे, ये थोड़े लेंदी ज़रूर हो सकते हैं, थोड़े ट्रिकी हैं, ज़्यादा कैलकुलेशन भी नहीं है, लेकिन फिर भी अगर इस पेपर में कोई भी आपके डाउट्स हैं तो चलो सॉल्व करते हैं, आपके डाउट्स क्लियर हो जाएंगे बच्चों, ठीक है। सबसे पहले स्टार्ट करते हैं सेक्शन ए से। देखो सेक्शन ए में दो सिंगल करेक्ट क्वेश्चंस होंगे, चार ऑप्शंस में से एक ही ऑप्शन करेक्ट होगा। इसके अलावा दो पैराग्राफ है, उससे रिलेटेड दो क्वेश्चंस और उसमें भी सिंगल करेक्ट है। तो सबसे पहले बच्चों हम लोग ये क्वेश्चन नंबर वन में आते हैं। देखो क्वेश्चन नंबर वन में क्या लिखा है, और रेक्टेंगुलर कैविटी, एक बार मैं पेन ले लूँ, हाँ ठीक है। देखो क्या लिखा है, rectangular cavity A B C D is carved inside an equilateral prism P Q R. ये पी क्यू आर एक इक्विलेटरल प्रिज्म है, ठीक है, और इसमें ऐसा इस शेप का एक कैविटी बनाया गया है।
फिर देखो an equilateral prism PQR of refractive index root mu shown in the figure for a ray entering at the face PQ, इस फेस से एक रे एंटर कर रहा है, and emerging at face PR without passing through AB and CD। इस लाइन से और इस लाइन से पास नहीं हो रहा, यानी या तो इधर से जा रहा होगा या इधर से, जो जो भी है, यहाँ से ऐसे एंटर करके इस पॉइंट से अब यहाँ पर थोड़ा सा डेविएशन मान लो इस पॉइंट पर हो रहा है, ठीक है, जो भी है। अब हमें इसमें से फाइंड करना है चार ऑप्शंस में से करेक्ट क्या होगा। देखो बच्चों, सिंपल से बात करते हैं, यहाँ पर इस पॉइंट पर डेविएशन जरूर हुआ होगा, लेकिन क्योंकि ये रेक्टेंगुलर स्लैब जैसा है, नेट डेविएशन इसके कारण जीरो ही होगा, ठीक है। यानी कि जो ओवरऑल डेविएशन होना था प्रिज्म से, लेटरल शिफ्ट जरूर होगा, पहले जिस पाथ से जाना था इसके कारण पाथ थोड़ा सा चेंज जरूर होगा, लेकिन अगर हम लोग बात करें एंगुलर डेविएशन की, जो डेविएशन था उसमें फर्क नहीं आता, क्योंकि रेक्टेंगुलर स्लैब से अगर कोई रे ऑफ लाइट पास हो रहा है, मान लो यहाँ डेंसर मीडियम है, ये रेयरर मीडियम है, थोड़ा सा दूर जाएगा फिर से नॉर्मल की तरफ, ये एयर है या कैविटी है, तो अब ये रे और ये वाला रे पैरेलल हो जाएंगे। इसका मतलब ये हुआ कि इस कैविटी का इफेक्ट नहीं होगा डेविएशन के लिए। तो सबसे पहला ऑप्शन यही लिखा है, there will be, there will not be any effect of cavity on delta. Delta का मतलब नेट डेविएशन, बिल्कुल सही लिखा है। दूसरा ऑप्शन लिखा है there may be effect of cavity on delta, गलत है। फिर लिखा है for cavity filled with water और कैविटी फिल्ड विथ एयर, दो अलग अलग ऑप्शंस में वाटर और एयर है। मिनिमम डेविएशन एक में 30 डिग्री से ज्यादा और दूसरे में 30 डिग्री से कम लिखा है। देखो बच्चों, हम लोग सॉल्व करते हैं कि मिनिमम डेविएशन क्या होगा। अगर रिफ्रैक्टिव इंडेक्स के लिए म्यू लिख दे, sine A plus delta M by two over sine A by two. अब यहाँ पर म्यू की value square root of two है, इसको ऐसे लिख देते हैं square root of two. A के बदले आप 60 डिग्री लिखोगे, साइन ए बाई टू यानी 30 degree plus delta M by two, और ए की वैल्यू 60 है, नीचे क्या आएगा साइन 30, साइन 30 की वैल्यू वन बाई टू, तो वन बाई टू का मतलब टू ऊपर चला जाएगा। इसको अगर हम लोग फर्दर सॉल्व करते हैं तो यहाँ से sine 30 degree plus delta M by two की वैल्यू वन बाई रूट टू आ जाएगी, ये 45 डिग्री के इक्वल आ जाएगा।
और फिर अगर हम लोग डेल्टा एम की वैल्यू फाइंड करें मिनिमम डेविएशन, तो ये भी सॉल्व करने के बाद 30 डिग्री ही आएगा। तो मिनिमम डेविएशन 30 डिग्री है, चाहे आप इस कैविटी को वाटर से फिल्ड कर दो या एयर से फिल्ड कर दो, क्योंकि नेट डेविएशन में यहाँ तो फर्क आ नहीं रहा। ठीक है बच्चों, तो इसका सिर्फ एक ही आंसर करेक्ट है, ऑप्शन नंबर वन। अब आगे बढ़ते हैं हम लोग, ये क्वेश्चन नंबर टू। देखो बच्चों, सेकंड क्वेश्चन में क्या लिखा है, इसके लैंग्वेज को आपको समझना होगा, थोड़ा कंफ्यूजिंग है इसका लैंग्वेज, ये जानबूझकर इस तरह के क्वेश्चंस दिए जाते हैं ताकि बच्चे कंफ्यूज हो जाएं। देखो इसमें लिखा क्या बच्चों, a circuit shown in the figure has resistance 20 ohm and 30 ohm. At what value of resistance Rx in ohm will the thermal power generated in it be practically independent of small variation of that resistance? The voltage between point A and B supposed to be constant in this case. तो A और B के बीच का पोटेंशियल डिफरेंस चेंज नहीं कर रहे, ये 20 ओम और ये 30 ओम है। अब Rx की वो वैल्यू फाइंड करनी है जिसके लिए Rx के अक्रॉस जो पावर है वो power small deviation in resistance से अनचेंज्ड रहे। देखो ध्यान देना बच्चों, स्टेटमेंट क्या लिखा है, स्मॉल वेरिएशन, ऐसा नहीं कि हर रेसिस्टेंस के लिए कांस्टेंट है, लेकिन स्मॉल वेरिएशन के लिए कांस्टेंट होगा। और स्मॉल वेरिएशन के लिए कांस्टेंट होने का मतलब अगर पावर को आप P से रिप्रेजेंट कर रहे हो तो dP by dr ये जीरो होना चाहिए। ये जो स्टेटमेंट है यही इसका मतलब है और यही इस क्वेश्चन का मेन कॉन्सेप्ट है बच्चों, ठीक है ना। पावर या तो मैक्सिमम होगा या मिनिमम। जब आप ग्राफ ड्रॉ करते हो मान लो पावर का और रेसिस्टेंस का, अगर इसका ग्राफ कभी ऐसे मैक्सिमा आ गया इस पॉइंट पर dP by dx, dP by dr जब आप फाइंड करोगे तो ये इस एक्सिस के पैरेलल है, यानी कि इसका स्लोप जीरो, अगर मिनिमा हुआ तब भी ऐसा ही होगा, ठीक है। तो हमें क्या करना है, dP by dr को जीरो करना है। ये बेसिक कॉन्सेप्ट था इस क्वेश्चन का। अब कैलकुलेशन है, सॉल्व करते हैं, ठीक है बच्चों। तो देखो बच्चों, उस क्वेश्चन के लिए ये सर्किट ड्रॉ कर लिया है। अब हम लोग मान लें कि यहाँ से कुछ करंट फ्लो हो रहा है आई, इसका एक पार्ट तो यहाँ से फ्लो होगा और बाकी पार्ट यहाँ से फ्लो होगा, ठीक है। यहाँ से जो करंट फ्लो होगा इसको हम लोग आई नॉट से डिनोट कर देते हैं। अब देखो ध्यान देना बच्चों, पहले अगर हम लोग आई की बात करें, जो करंट यहाँ से पूरे सर्किट से फ्लो होगा, इसको क्या लिखेंगे, V divided by equivalent resistance. ये 20 है, उसके साथ ये 30 और RX, पहले इन दोनों का, क्योंकि ये दोनों पैरेलल में कनेक्टेड हैं तो पहले इन दोनों को सॉल्व कर लेंगे, फिर उसके साथ 20 ओम सीरीज में कनेक्टेड है। तो ओवरऑल जो रेसिस्टेंस आएगा वो ऐसा आ जाएगा, 20 प्लस thirty R X over thirty plus R X, ठीक है, ये करंट आ गया। अब इस करंट में यहाँ पर ये तो दो पार्ट में डिवाइड होना है, तो कितना पार्ट इस आर एक्स से फ्लो होगा हम लोग वो फाइंड करते हैं। ठीक है बच्चों, देखो रेसिस्टेंस का जो रेशियो है यहाँ पर आर एक्स और थर्टी उसके इनवर्स प्रोपोर्शन में होता है, यानी कि यहाँ से थर्टी पार्ट जाएगा और यहाँ से आर एक्स पार्ट करंट जाएगा। तो अगर हम लोग आई नॉट की बात करें, यहाँ पर आई नॉट की वैल्यू हो जाएगी thirty divided by thirty plus R X into I. ये हम लोगों ने कैसे लिखा है, रेशियो एंड प्रोपोर्शन का कॉन्सेप्ट यूज किया है। ठीक है, अब हमें करंट मिल गया बच्चों। अब हम लोग पावर फाइंड करना चाहते हैं, तो पावर इसके अक्रॉस पावर लिखना है, ये हो जाएगा I square into R. I square के बदले ये वैल्यू पुट करना है, thirty square divided by thirty plus R X square, फिर आई नॉट स्क्वायर, यानी इसको सॉल्व करेंगे ना तो देखो ये कैसा आ जाएगा, ये टर्म ऊपर आ जाएगा थर्टी प्लस आर एक्स और वी स्क्वायर डिवाइडेड बाय, नीचे अगर आप एलसीएम लेकर सॉल्व कर रहे हो तो सिक्स हंड्रेड आएगा पहले तो थर्टी इंटू ट्वेंटी, फिर उसके बाद twenty R X plus thirty R X यानी कि फिफ्टी आर एक्स, और इसके साथ ये आर एक्स आ गया। ठीक है बच्चों, अब देखो ये टर्म से ये टर्म कैंसिल हो गया, हमें P मिल गया। क्या फाइंड करना है, आर एक्स की वो वैल्यू जिसके लिए dp by D R x ये ज़ीरो होना चाहिए। तो अब जो बचा हुआ है इसको आप सॉल्व कर लो, डिफ्रेंशिएट करना है। देखो ये टर्म ये टर्म कांस्टेंट है, उसको अलग कर लेंगे, सिर्फ ये वाला जो टर्म है इसको डिफ्रेंशिएट करना है। ठीक है, और डिफ्रेंशिएट करके जब ज़ीरो करेंगे तो हमारे पास देखो रिजल्ट कैसा आएगा। मैं ऊपर का टर्म ज़ीरो लिख रहा हूँ, तो सबसे पहले ये u by we के फॉर्म में है, जब आप इसको डिफ्रेंशिएट करोगे आर एक्स के रेस्पेक्ट में तो वो वन बन जाएगा, और 600 माइनस सॉरी प्लस 50 आर एक्स का स्क्वायर ये रह जाएगा। उसके बाद माइनस का साइन देते हैं u by we के फॉर्मूले में, तो माइनस वाले टर्म को दूसरी तरफ ले जा रहे हैं क्योंकि ये जीरो के इक्वल है, तो इक्वल का साइन दे दें। अब देखो बच्चों इसमें आर एक्स रह जाता है और जो v का टर्म है उसको डिफ्रेंशिएट करते हैं नीचे वाले टर्म को। जब आप इसको डिफ्रेंशिएट करोगे, पहले ये एक्स स्क्वायर के जैसा है तो टू एक्स आ जाएगा, ये आ गया। और फिर से चेन रूल लगा के इसको डिफ्रेंशिएट करना है, 600 का जीरो हो जाएगा और 50 आर एक्स के लिए सिर्फ 50 बचेगा। अब देखो ये एक टर्म इससे कैंसिल हो जाएगा, यहाँ पर 600 है, ये 50 उधर चला जाए, ये 100 है तो 100 माइनस 50 यानी 50 हो जाएगा। तो 600 is equals to 50 R x, और इसका मतलब आर एक्स की वैल्यू क्या हो जाएगी, 600 बाई 50। तो देखो 0 से 0 कैंसिल हो गया, ये 12 टाइम्स में आ जाएगा ना, 12 फाइव जा 60 होता है। करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा बच्चों, 12। अब हम लोग चेक करते हैं इसका 12 आंसर है या नहीं, कोई ऑप्शन है? देखो ये रहा ना, ये थर्ड ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा बच्चों। ठीक है, अब आगे बढ़ेंगे। अगला एक पैराग्राफ है और इस पैराग्राफ से रिलेटेड ये क्वेश्चन है। पहले पैराग्राफ को पूरा रीड करते हैं। देखो इसमें क्या लिखा है बच्चों, Camels are known as the ship of the desert. They require very little water because they can tolerate relatively large change in their body temperature. A camel permits its body temperature to drop to 34 degree Celsius overnight and rise to 40 degree Celsius during the day. यानी कैमल अपने बॉडी के टेम्परेचर को ही चेंज कर सकता है। ठीक है, in contrast human being keep their body temperature nearly constant, this they do by drinking water. जो ह्यूमन बीइंग है, इंसानों के शरीर का तापमान ऑलमोस्ट कांस्टेंट रहता है, और इसके लिए अब देखो ये स्वेटनिंग होती है जिसके बारे में आगे लिखा है। ठीक है, the sweat thus formed evaporates and helps the body to maintain the body temperature. The specific heat capacity of camel as well as human being can be assumed to be 3500 joule per kg Kelvin. Assume that the mass of the camel is 500, sorry, देखो क्या लिखा है कि mass of the camel is 500 kilogram and mass of the man is 50 kilogram. ठीक है, और लेटेंट हीट भी गिवन है यहाँ।
अब ऑप्शंस हैं, तो इसमें क्या लिखा है कि कैमल के बॉडी का टेम्परेचर ओवरनाइट में चेंज हो जाता है, ठीक है। रात के समय में देखो 34 डिग्री सेल्सियस, दिन के समय में 40 डिग्री सेल्सियस, यानी लगभग 6 डिग्री सेल्सियस का चेंज इन टेम्परेचर है, जबकि ह्यूमन बीइंग के लिए बॉडी टेम्परेचर ऑलमोस्ट कांस्टेंट होता है। तो हीट से बचने के लिए वो पानी बहुत ज़्यादा पीता है, स्वेटनिंग होती है और लेटेंट हीट ऑफ वेपोराइजेशन के कारण हीट जो है उसके बॉडी से रिलीज होता है, ठीक है बच्चों। मासेस गिवन है दोनों के, स्पेसिफिक हीट कैपेसिटी गिवन है, यानी कि ये सिंपल क्वेश्चन है। अब इसमें क्या लिखा है, how much water must be evaporated from the body of human being to cool the body by 1 degree Celsius, यानी इंसानों में 1 डिग्री सेल्सियस टेम्परेचर कम करने के लिए कितना वाटर इवापोरेट करना जरूरी है। अब इसके चार ऑप्शंस हैं, अगर आप ऑप्शंस को देखते हो 25 बाई 3, 24, 25 बाई 54, 33 और 33 इस फॉर्म में है। हम लोग सॉल्व करते हैं बच्चों कैलकुलेशन को। ये 25 बाई 3 24 है। देखो जो जो इन्फॉर्मेशन दिया है, एक तो हमारे पास मास दिया है 50 किलोग्राम, स्पेसिफिक हीट कैपेसिटी दिया है और वाटर के लिए 540 ये कैलोरी में गिवन है। तो चलो इसको सॉल्व करें। Mass into specific heat capacity, ठीक है। स्पेसिफिक हीट कैपेसिटी जो है यहाँ पर एक बार देखें क्वेश्चन में क्या लिखा है, 3500 दोनों के लिए ऐसा है। तो स्पेसिफिक हीट कैपेसिटी में हम लोग क्या लेंगे, 3500 लेंगे, ठीक है। चेंज इन टेम्परेचर है वन, वन डिग्री सेल्सियस का चेंज इन टेम्परेचर है। कितना वाटर इवापोरेट होगा वो मास हमें फाइंड करना है और लेटेंट हीट है 540, ये कैलोरी में है। अगर आप इसको 10 टू द पावर 3 से मल्टीप्लाई कर देते हो तो किलो कैलोरी, ठीक है, किलो कैलोरी पर किलोग्राम पर डिग्री सेल्सियस ऐसा आ जाएगा, यानी कि किलोग्राम के लिए आ जाएगा हमारा आंसर किलोग्राम में। और ये अभी कैलोरी में है, अगर आप 4.2 से मल्टीप्लाई कर देते हो तब ये जूल में आ जाएगा। ये 30 इससे कैंसिल कर दे, ठीक है। यहाँ पर अगर आप डेसिमल हटाओगे तो ये 0 से ये 0 कैंसिल हो जाएगा। अब ऊपर में 25 और 33 दिया था, तो 25 के लिए हमें 5, एक और 5 चाहिए, 33 के लिए तो कोई कैंसिल हो नहीं रहा बच्चों। हम लोग एक काम करते हैं, इसको 7 से डिवाइड करते हैं। 7 से डिवाइड करेंगे तो यहाँ पे 5 आएगा। अगर आप इसको 7 से, चलो ये 54 रहने दो, 7 से ये कैंसिल होगा क्या 6 टाइम्स में?
सिक्स टाइम्स में कैंसिल हो गया। अब ये 25 डिवाइडेड बाय 54 इंटू सिक्स आ गया। सॉल्व करके देखो तो ये कितना आ जाएगा, सिक्स फोर जा ट्वेंटी फोर, बच गया टू और थ्री ट्वेंटी फोर आ गया। तो ये जो मास आएगा किलोग्राम में 25 बाई थ्री ट्वेंटी फोर। अब हम लोग चेक करते हैं कि ऐसा कोई ऑप्शन है या नहीं। 25 बाई थ्री ट्वेंटी फोर ये फर्स्ट ऑप्शन ही है बच्चों, यानी कि इसका फर्स्ट आंसर करेक्ट हो जाएगा। ठीक है, अब आगे बढ़ते हैं। ये क्वेश्चन नंबर फोर देखो बच्चों, इसमें क्या लिखा है, how much heat is lost from camel's body from day to night. जैसा कि हमने देखा था 40 डिग्री सेल्सियस और 34 डिग्री सेल्सियस, यानी चेंज इन टेम्परेचर कितना है 6 डिग्री सेल्सियस का। कैमल के लिए मास दिया है 500 और 3500। इसे सॉल्व करते हैं तो हमें क्या मिल जाएगा, हीट मिल जाएगा। ठीक है, 36 से मल्टीप्लाई कर दिया तो ये 3000 इंटू 3500, 35 इंटू थ्री ये होता है 105 और 10 टू the power 5, ऐसा रिजल्ट आ गया। ऐसा यूनिट में ही है। अगर आप इसको 1.05 लिखते हो जैसा कि हर एक ऑप्शन में दिया है, तो हमें 10 टू the power 7 लिखना पड़ेगा और इसका मतलब ये हुआ कि ऑप्शन नंबर थ्री इसका करेक्ट हो जाएगा। ठीक है बच्चों, ये आसान सा सवाल था। अब हम लोग आगे बढ़ेंगे। ये दूसरा देखो पैसेज है, इस पैराग्राफ में क्या इंफॉर्मेशन दिया है, ट्रिकी क्वेश्चन है ये, मेरे ख्याल से अच्छा क्वेश्चन है। आ, देखो इसमें क्या लिखा है बच्चों, A capacitor of capacitance C naught is used as a basic unit repeatedly to build different stages of bigger circuits as shown. The first stage capacitors across terminals A1 and A2 is shown in the figure. The capacitance across A1 and C1, A, sorry, A1 and B1 is termed as C1. इस पूरे को C1 नाम दिया गया है। Then the second stage capacitance as shown in the figure across the new terminals A2 B2 is built using C1 as a basic unit. Using the same design used to build the first stage, From C naught as basic unit. In this fashion, n stages of capacitances are built with capacitance across A end and B end being Cn. सबसे पहले तो आपको क्वेश्चन समझना बच्चों कि क्वेश्चन में क्या क्या रहा है कि A1 और B1 के बीच इस तरीके से C naught capacitance के देखो टोटल कितने सेवन कैपेसिटर्स हैं, इनको कनेक्ट करके एक अरेंजमेंट बनाया गया। अब इनका जो इक्विवेलेंट है, इस इक्विवेलेंट को C1 नाम दिया गया है। अब A2 और B2 के बीच इस पूरे अरेंजमेंट को जिसको हम लोग C1 कह रहे हैं, उस C1 के कॉम्बिनेशन से ठीक ऐसा ही कॉम्बिनेशन लगा रहे हैं, फिर एक नया सर्किट तैयार होता है। ठीक है, इसका मतलब ये जो C1 है, ये C1 में टोटल सेवन कैपेसिटर्स हैं। फिर इस C1 में भी यही ऐसा ही सेवन कैपेसिटर्स होंगे, इसमें भी इसमें भी, इस तरीके से एक बहुत बड़ा सर्किट तैयार हो गया। ये तो सिर्फ A2 B2 के बीच है बच्चों। फिर इसी तरीके से इसका जो इक्विवेलेंट है, इन सब का इक्विवेलेंट C1 था और इसका जो इक्विवेलेंट है उसको हम लोग C2 नाम दे दें, तो C2 के मदद से फिर ऐसा ही एक सर्किट बनाया गया है। देखो बच्चों, ऐसा सर्किट है, यहां पर ये C2, ये भी C2, सब के सब C2 है और ये टर्मिनल A3, ये टर्मिनल B3, इस तरीके से। तो अब इस C2 में 7 C1 arranged है और हर एक C1 में 7 C0 arranged है। तो आपको अब समझ में आ रहा है कि किस तरह से एक सर्किट तैयार हो रहा है। ठीक है, अब हम लोग आते हैं क्वेश्चन पे। ये पहला स्टेज और ये दूसरा स्टेज आ गया बच्चों। अब देखो ये क्वेश्चन में क्या लिखा है, फॉर n equals to ten, यानी कि पहले a1 b1 के बीच सेवन कैपेसिटर्स थे, फिर a2 b2 के बीच उनके इक्विवेलेंट वाले सेवन कैपेसिटर्स हैं, फिर a3 b3 के बीच जैसा भी बताया। इस तरह से n ten ले लिया, यानी an और bn के बदले हम लोग यहाँ क्या लिखेंगे, देखो a10।
और यहाँ पर है B10, ऐसे। तो ऐसे लिखा है for n equals to 10 let us suppose that an ideal battery of EMF V volt is connected across the terminals A10 and B10, यानी इन दोनों के अक्रॉस V volt का एक बैटरी कनेक्ट कर दिया गया है। The highest charge on any of the C naught capacitor is, देखो अब ये जो है ये C9 से बना होगा, यहाँ 9 है, ठीक है बच्चों, ये सब C9 से, फिर C9 C8 से बना होगा, फिर C8 C7 से, इस तरह से फाइनली C0 से बना होगा, ठीक है। अब हमें क्या फाइंड करना है, उस C0 जो बेसिक यूनिट था, बेसिक कैपेसिटर था, उसके अक्रॉस मैक्सिमम कितना चार्ज हो सकता है। देखो बच्चों, देखने में भले ही कॉम्प्लिकेटेड लग रहा है, लेकिन ये क्वेश्चन बहुत ही इजी है। अगर हम लोग इसको देखें तो ये बैलेंस्ड व्हीटस्टोन ब्रिज जैसा होगा, क्योंकि इसका जो इक्विवेलेंट है C9 by two, ये C9, तो इसका जो रेशियो होगा, यहाँ पर भी C9 by two C nine है, इन दोनों का रेशियो, इन दोनों का रेशियो सेम है, या आप ऐसे रेशियो कह सकते हो सेम है, तो ये बैलेंस्ड कंडीशन में है, इसके अक्रॉस कोई चार्ज नहीं होगा, ठीक है। यानी कि आप अब इसको मिटा सकते हो, ये कैपेसिटर को मिटा दो। अब देखो बच्चों, हर एक के अक्रॉस जो वोल्टेज होगा, इस तरफ से ये पैरेलल में तीन कैपेसिटर, यहाँ पर भी पैरेलल में तीन कैपेसिटर, और ये सब आइडेंटिकल है, तो हर एक के अक्रॉस जो पोटेंशियल ड्रॉप होगा, यहाँ पर भी V by three, यहाँ पर भी V by three, यहाँ पर भी V by three, यानी C9 के हर एक कैपेसिटर, इस सेंट्रल को छोड़ दे रहे हैं क्योंकि वहां तो चार्ज नहीं है, उसके अलावा इस ब्रांच में सबके अक्रॉस जो चार्ज है उसके हिसाब से हम लोग पोटेंशियल की बात करें तो V by three आ रहा है। अब ऐसे ही ये C9 आप यहाँ पर A9 A9 draw कर दो तो वो C8 आएगा, उसके हर एक के अक्रॉस जो पोटेंशियल होगा इसका वन थर्ड होगा, फिर इसी तरीके से फिर से वन थर्ड आ जाएगा, यानी आप इसको क्या लिख सकते हो, वन बाई थ्री का क्यूब V। और इस तरीके से जब हम लोग पूरे बेसिक में जाएंगे तो हमें क्या मिल जाएगा, one by three to the power ten into V. तो एक सी नॉट कैपेसिटर, जो सी नॉट कैपेसिटेंस का कैपेसिटर है, उसके अक्रॉस मैक्सिमम जो पोटेंशियल ड्रॉप हो सकता है वो इतना है। हमें फाइंड करना है चार्ज, तो चार्ज को क्या लिख सकते हैं, potential difference into capacitance. Capacitance C naught से अगर आप मल्टीप्लाई कर दे रहे हो तो ये हमें क्या मिल जाएगा बच्चों, एक कैपेसिटर सी नॉट कैपेसिटेंस के एक कैपेसिटर के अक्रॉस पोटेंशियल मिल जाएगा, सॉरी चार्ज मिल जाएगा। तो चार्ज मैक्सिमम ये होगा, ऑप्शन नंबर थ्री इसका करेक्ट हो जाएगा, ठीक है। अब आगे बढ़ते हैं, ये क्वेश्चन अच्छा है।
नेक्स्ट क्वेश्चन देखो बच्चों, क्वेश्चन नंबर सिक्स में क्या लिखा है, for n equals to two let us suppose that an ideal battery of EMF V volt is connected across the terminal A2 and B2. The number of capacitors, C naught capacitors that does not share any energy is. तो देखो बच्चों, अब इसमें हमें क्या फाइंड करना है, जिसमें एनर्जी नहीं, जिसमें चार्ज नहीं। जैसे हमने एक अरेंजमेंट में देखा था जो सेंट्रल कैपेसिटर था, देखो ऐसा कुछ अरेंजमेंट हम लोग ड्रॉ करते हैं, तो इस वाले में कोई चार्ज नहीं आता है, ठीक है। अब इसमें क्या लिखा है, ए टू बी टू, अगर आप इसको ए टू बी टू नाम दे दो तो यहां पर सी टू होगा। एक बार देख ले अरेंजमेंट क्या था, सी टू था, सी वन था ना, यहाँ ए वन बी वन के बीच में सी नॉट था, ए टू बी टू के बीच सी वन सी टू था, सी वन। तो हम लोग ऐसे लिख दें, यहाँ पर क्या लिखा ए टू बी टू, तो ए टू बी टू में बच्चों यहाँ पर सी वन आएगा, सब जगह सी वन। अब कितने कैपेसिटर हैं जिसके अक्रॉस चार्ज ही डेवलप नहीं होगा? यहां पर टोटल सेवन कैपेसिटर्स हैं और इसमें कोई चार्ज नहीं आएगा, तो ये सेवन तो अलग हो गए। फिर देखो हर एक ऐसे जो अरेंजमेंट है उसमें एक एक कैपेस एक एक कैपेसिटर होगा इस टाइप का सी नॉट, जिसमें कोई चार्ज नहीं होगा, तो एक इसमें, एक इसमें, एक इसमें, थ्री प्लस थ्री कितने हो गए सिक्स, तो seven plus six total thirteen capacitors ऐसे होंगे बच्चों जिसके अक्रॉस चार्ज डेवलप नहीं हुआ, तो उसमें कोई एनर्जी स्टोर्ड नहीं होगा। Six seven thirteen one, answer कौन सा होगा थर्टीन। ठीक है बच्चों, तो हम लोग आगे बढ़ते हैं। ये क्वेश्चन नंबर सिक्स हो गया। अब नेक्स्ट सेक्शन देखो बच्चों, इसमें क्या लिखा है, एक या एक से ज्यादा ऑप्शन करेक्ट हो सकते हैं। हर एक क्वेश्चन में चार ऑप्शंस दिए हैं, या तो कोई एक ऑप्शन करेक्ट होगा या एक से ज्यादा ऑप्शंस भी करेक्ट हो सकते हैं। ठीक है, तो सबसे पहले ये जो क्वेश्चन है, अगर हम लोग देखें क्वेश्चन नंबर वन, तो देखो क्वेश्चन नंबर वन में क्या लिखा है बच्चों, यहीं पे रीड करते हैं। N drops of a liquid each with surface energy E joins to join to formed a single drop. छोटे छोटे एन ड्रॉप्स हैं, उनको मिला करके एक लार्ज रेडियस का एक सिंगल ड्रॉप बनाया गया है। ऑब्वियस सी बात है, क्या होगा ऐसे कंडीशन में, सरफेस एरिया कम हो जाएगा और सरफेस एरिया कम होने का मतलब उसकी एनर्जी, सरफेस एनर्जी कम हो जाएगी, यानी एनर्जी रिलीज होगी। ठीक है बच्चों, इसमें क्या लिखा है, some energy will be released in the process, some energy will be absorbed. Absorbed नहीं होगा, रिलीज्ड होगा, यानी कि first option correct, second incorrect होगा। थर्ड में लिखा है एनर्जी रिलीज्ड और एब्जॉर्ब्ड, फोर्थ में भी एनर्जी रिलीज्ड और एब्जॉर्ब्ड। हमें चेक करना है कि कितनी एनर्जी एब्जॉर्ब या रिलीज हो रही है। ठीक है बच्चों, तो अब ये एनर्जी के लिए हम लोगों को कैलकुलेट करना पड़ेगा। पहले हम लोग सॉल्व कर लेते हैं इसको, कैलकुलेट कर लें फिर चेक करेंगे, है ना। तो एक ब्लैंक स्लाइड निकालें। देखो बच्चों, पहले वॉल्यूम को इक्वेट कर देते हैं। यहां हमने कंसीडर किया है कि लार्जर ड्रॉप के लिए रेडियस कैपिटल आर है, स्मॉलर ड्रॉप के लिए रेडियस स्मॉल are है, और एन टोटल ड्रॉप्स मिलकर के एक लार्जर ड्रॉप का फॉर्मेशन कर रहे हैं। इसका मतलब ये हुआ कि वॉल्यूम दोनों का कांस्टेंट सेम होगा, मतलब ये टोटल वॉल्यूम और ये वाला वॉल्यूम सेम होगा। फोर बाई थ्री और पाई ये कैंसिल हो जाएगा। आप ऐसे लिख सकते हो capital R is equals to N to the power one by three R. ठीक है, एक ये रिलेशन आ गया वॉल्यूम को इक्वेट करके। इसके अलावा देखो बच्चों, अगर हम लोग ई की बात करते हैं जो सरफेस एनर्जी होता है, क्वेश्चन में लिखा है एक छोटे से ड्रॉप के लिए सरफेस एनर्जी ई है, तो इसको आप क्या लिख सकते हो, surface area into surface tension constant. या तो टी से या एस से रिप्रेजेंट करते हैं, यहाँ पर हम लोगों ने एस से रिप्रेजेंट कर दिया। ठीक है बच्चों, तो ये ई मिल गया। अब लार्जर ड्रॉप के लिए जो सरफेस एरिया होगा और स्मॉलर ड्रॉप के लिए जो सरफेस एरिया है, दोनों में फर्क है। इसका मतलब दोनों की एनर्जी में भी फर्क आएगा। कितनी एनर्जी रिलीज होगी वो हमें फाइंड करना है। तो हम लोग ऐसा कर सकते हैं बच्चों, एन छोटे छोटे ड्रॉप्स थे और हर एक ड्रॉप का जो सरफेस एरिया था फोर पाई आर स्क्वायर. ठीक है, इसको अगर सरफेस टेंशन एस से हम लोग मल्टीप्लाई कर दें तो ये रिप्रेजेंट करेगा एक, मतलब जितने छोटे छोटे ड्रॉप्स हैं उनका टोटल सरफेस एनर्जी, ठीक है, सरफेस टेंशन के कारण। अब देखो एक लार्जर ड्रॉप है, उसके लिए हम लोग एरिया लिख दें four pi r square, four pi r square और इसको एस से मल्टीप्लाई कर देते हैं, ये बात की एनर्जी आ गई, तो दोनों एनर्जी का डिफरेंस हमें मिल जाएगा ना बच्चों। देखो फोर पाई आर स्क्वायर हम लोग इसमें से और एस को कॉमन लेते हैं, फोर पाई आर स्क्वायर और एस, ये टर्म कॉमन ले ले। यहाँ पर तो सिर्फ एन बचेगा, यहाँ पर देखो फोर पाई एस चला गया, capital R by small R का स्क्वायर ऐसा आ जाएगा, ठीक है। अब हम लोग ये कॉन्सेप्ट यूज करेंगे, capital R by small R को N to the power one by three लिख सकते हैं। अगर इसको इक्वेशन वन नाम दे दे तो इक्वेशन वन से ऐसा लिख सकते हैं ना बच्चों। ये टर्म जो है ये ई के बराबर है, तो पहले आप इसको ई लिख दो, यहाँ पर n माइनस ये क्या हो जाएगा n to the power two by three हो जाएगा, यानी इतनी एनर्जी रिलीज होगी। अब देखो ऐसा ऑप्शन नंबर थ्री में लिखा है, यानी कि करेक्ट आंसर इसका जो होगा ऑप्शन नंबर थ्री। देखो यहाँ पे थर्ड में हम लोग देखें बच्चों, E into N minus N to the power two by three, यही आया ना, यानी इसका थर्ड आंसर करेक्ट होगा, फोर्थ इनकरेक्ट होगा। तो अब अगर हम लोग बात करें, पहला ऑप्शन करेक्ट था, second incorrect, third correct, fourth incorrect, यानी फर्स्ट और थर्ड इसके करेक्ट हो जाएंगे। ठीक है बच्चों, अब आगे बढ़ते हैं हम लोग। तो बच्चों अब क्वेश्चन नंबर टू देखें, इसमें क्या लिखा है, which of the following statements are correct. ठीक है, या तो कोई एक स्टेटमेंट करेक्ट है या बहुत सारे स्टेटमेंट हो सकते हैं। सबसे पहला जो स्टेटमेंट है बच्चों क्या लिखा है, the rest mass of a stable nucleus is less than the sum of rest mass of its separated nucleus. Actually जो डेल्टा एम की हम लोग बात करते हैं, मास डिफेक्ट की बात करते हैं, मास डिफेक्ट कहाँ से आता है, एक न्यूक्लियस के जितने नंबर ऑफ न्यूक्लियॉन्स है अगर उनके सेपरेट मास की बात करें तो वो ज़्यादा होता है, लेकिन न्यूक्लियस के फॉर्मेशन के दौरान कुछ एनर्जी रिलीज होती है डेल्टा एम सी स्क्वायर के बराबर। तो जितना मास कम होता है, यानी कि न्यूक्लियस जब फॉर्म हो गया उसका मास फ्री न्यूक्लियॉन्स के मास से कम होता है, और जितना मास कम हो जाता है उसी को मास डिफेक्ट कहते हैं। तो पहला स्टेटमेंट क्या लिखा है, rest mass of stable nucleus is less than, सही लिखा है कि पूरे जो मास होते हैं सेपरेट न्यूक्लियंस से के मास के कंपैरिजन में इसके मास कम होती है। ये पहला स्टेटमेंट सही लिखा है, यहाँ ग्रेटर है, ग्रेटर नहीं बल्कि सेपरेट न्यूक्लियॉन्स का मास ग्रेटर होता है। ठीक है बच्चों, अब थर्ड ऑप्शन की बात करें, थर्ड ऑप्शन में क्या लिखा है, इन न्यूक्लियर फिजन, फिजन में क्या होता है, हेवियर न्यूक्लियस होता है, वो टूटता है। ठीक है, यहाँ लिखा है energy is released by fusing two nuclei. Fusing का मतलब तो मिलना होता है, fusing two nuclei of medium mass, तो ये स्टेटमेंट गलत है बच्चों। फिजन में इसको हम लोग विघटन बोलते हैं, नाभिकीय विघटन यानी टूटना, तो यहाँ संलयन लिखा है, ये स्टेटमेंट गलत है। फिर देखो फोर्थ में क्या लिखा है, in nuclear fission energy is released by fragmentation of a very heavy nucleus. Fission में एक्चुअली यही होता है, तो ये स्टेटमेंट सही है। ये कॉन्सेप्चुअल क्वेश्चन है, सिंपल, बिना किसी कैलकुलेशन के हमें आंसर करना है। फर्स्ट और फोर्थ इसका करेक्ट होगा। अब आगे बढ़ते हैं बच्चों, अगला है क्वेश्चन नंबर थ्री। देखो इसमें क्या लिखा है, the figure shows the variation of velocity of a particle plotted against time. यानी यहां पर वेलोसिटी और टाइम का एक ग्राफ दिया है बच्चों। देखो पहले यानी इनिशियल वेलोसिटी नेगेटिव है, कुछ समय के बाद वेलोसिटी जीरो होती है और उसके बाद फिर से वेलोसिटी ये प्लस we not के बराबर हो जाती है। ठीक है, तो इसका मतलब क्या हुआ कि ये हाफ टाइम, क्योंकि ये स्ट्रेट लाइन है और ये टू टी not है, सिमिलर है, ये डिस्टेंस ये डिस्टेंस इक्वल है, तो ये वाला जो टाइम है देखो यहाँ पर टी हाफ दिया है, जितने समय के लिए वेलोसिटी पॉजिटिव है उतने ही समय के लिए वेलोसिटी नेगेटिव भी है। एक्सेलरेशन चेंज नहीं हो रहा क्योंकि स्लोप चेंज नहीं हो रहा। अब हम लोग बारी बारी से ऑप्शंस को देखते हैं। पहला लिखा है particle changes its direction of motion at some point. पहले देखो वेलोसिटी यहां से यहां तक नेगेटिव है, उसके बाद पॉजिटिव हो गया, इसका मतलब डायरेक्शन चेंज हुआ है, ये करेक्ट है। Acceleration of the particle remains constant. Slope किसी भी वक्त इस स्ट्रेट लाइन का स्लोप चेंज नहीं हो रहा, इसका मतलब एक्सेलरेशन ये भी चेंज नहीं हो रहा। फिर थर्ड में हम लोग बात करें, थर्ड में क्या लिखा है, displacement of the particle in the given total time is zero. जितना एरिया यहां पर होगा उतना ही एरिया यहां पर है, यानी जितना पॉजिटिव उतना ही negative, overall displacement zero, correct लिखा है। अब next, the initial and final velocities of the particle are same.
इनिशियल वेलोसिटीज देखो यहाँ पर अगर स्पीड लिखा होता बच्चों तब तो हम लोग कह देते ये स्पीड ये स्पीड इक्वल, लेकिन पहले वेलोसिटी नेगेटिव बाद में velocity positive, velocity vector quantity है, डायरेक्शन का बदलने से वेलोसिटीज बदल जाती है, इसलिए हम लोग ये नहीं कह सकते कि इनिशियल और फाइनल वेलोसिटीज सेम होगा। ठीक है, अगर मैग्नीट्यूड लिखा होता कि इनिशियल और फाइनल वेलोसिटीज का मैग्नीट्यूड सेम है तो करेक्ट कर देते। तो फर्स्ट, सेकंड और थर्ड इसके तीन ऑप्शंस करेक्ट हो जाएंगे। अब आगे बढ़ते हैं बच्चों, क्वेश्चन नंबर फोर। देखो इस क्वेश्चन में क्या लिखा है, A particle moving with kinetic energy 3 joule making an elastic head-on collision with a stationary particle which has twice its mass. During this impact, यानी कि एक ऑब्जेक्ट है, इसका मास m है, मान ले कि ये u velocity से मूव कर रहा है, एक दूसरा ऑब्जेक्ट जिसका मास 2m है ये रेस्ट में है, अब ये इससे टकराता है, ठीक है। और देखो इसमें लिखा है इलास्टिक हेड ऑन कोलिजन। आमतौर पर बच्चे ये समझते हैं कि इलास्टिक कोलिजन है, काइनेटिक एनर्जी कंजर्व्ड होगा, लेकिन यहाँ आपको ये चीज़ ध्यान रखना बच्चों कि जिस वक्त कोलिजन होता है, मैं आपको समझाता हूँ, देखो ध्यान देना। जैसे हम लोग मान लें ये एक ऑब्जेक्ट है, ये दूसरा ऑब्जेक्ट है, ये रेस्ट में है, ये चला इससे आकर के टकराया, तो जिस वक्त कोलिजन होती है, कोलिजन के बाद धीरे धीरे दोनों मूव कर रहे हैं, लेकिन ये दोनों के बीच डिफॉर्मेशन भी होता है। Even in the perfectly elastic collision kinetic energy changes during collision, ये आपको ध्यान रखना बच्चों। जिस वक्त टक्कर होती है तो जितने समय अंतराल के लिए टक्कर हो रही है उस वक्त कुछ ना कुछ काइनेटिक एनर्जी वो इलास्टिक पोटेंशियल एनर्जी में स्टोर्ड हो जाता है, ठीक है। यानी डिफॉर्मेशन, जैसे ये शेप है ना, दो ऑब्जेक्ट ये दोनों टकरा रहे हैं, तो जब मूव कर रहे हैं एक का जो स्पीड है वो कम होगा, दूसरे की स्पीड बढ़ती जाएगी, और एक समय ऐसा आएगा जब दोनों कॉमन वेलोसिटी से मूव करने लगेंगे, उस वक्त डिफॉर्मेशन मैक्सिमम होगा। उसके बाद फिर से इसमें अपना शेप ये रीगेन करने लगते हैं, इसकी स्पीड मैक्सिमम बढ़ के इधर हो गई, इसकी भी स्पीड, दोनों अभी मान लो इसी डायरेक्शन में चल रहे हैं, तो फिर इसका जो वेलोसिटी होगा वो अलग, इसकी वेलोसिटी अलग। अब जो वेलोसिटी ऑफ सेपरेशन है और पहले जो वेलोसिटी ऑफ अप्रोच था, दोनों इक्वल हो जाते हैं। अब क्योंकि जितनी भी एनर्जी डिफॉर्मेशन में यूज हुई थी वो वापस फिर से रीगेन हो जाता है, तो इनिशियल टोटल काइनेटिक एनर्जी और final total kinetic energy equal होता है। लेकिन जिस वक्त कोलिजन हो रहा होता है उस वक्त एनर्जी डिफॉर्मेशन डिफॉर्मेशन में यूज होता है, तो काइनेटिक एनर्जी उस वक्त कम हो जाती है, और वो एनर्जी कहाँ जाती है, डिफॉर्मेशन पोटेंशियल एनर्जी के फॉर्म में स्टोर हो जाती है। तो ये आपको ध्यान रखना है बच्चों। अब सॉल्व करते हैं क्वेश्चन को।
देखो तो पहला क्या लिखा है, minimum kinetic energy of the system is one joule. जिस वक्त काइनेटिक एनर्जी मिनिमम होगी उस वक्त इलास्टिक पोटेंशियल एनर्जी मैक्सिमम हो जाएगा। तो हम लोग चेक करते हैं, मैंने क्या कहा कि एक वक्त ऐसा आता है जब दोनों कॉमन वेलोसिटी से चलने लगते हैं, उसके बाद फिर दोनों अपना शेप जब रीगेन करते हैं तो फिर वेलोसिटी चेंज हो जाती है। तो जिस वक्त दोनों कॉमन वेलोसिटी से चल रहे हैं, हम लोग ऐसा मान सकते हैं कि ये कुछ कुछ वैसा ही है जैसा परफेक्टली इनइलास्टिक कोलिजन होता है, उसमें दोनों कोलिजन के बाद दोनों ऑब्जेक्ट कॉमन वेलोसिटी से ही चलते हैं। यहाँ पर मोमेंटरीली दोनों की वेलोसिटी सेम होती है। तो जितनी लॉस इन काइनेटिक एनर्जी होगी परफेक्टली इनइलास्टिक कोलिजन में, यहाँ पर भी उस इंस्टेंट पर जब दोनों कॉमन वेलोसिटी से चल रहे हैं परफेक्टली इलास्टिक कोलिजन में, तब भी उतनी ही लॉस इन एनर्जी होगी, लेकिन वो एनर्जी वापस रीगेन हो जाती है। इलास्टिक कोलिजन में एनर्जी रीगेन हो जाती है, जबकि इनइलास्टिक कोलिजन में एनर्जी रीगेन नहीं हो पाती। बस यही डिफरेंस है बच्चों। तो अगर हम लोग maximum loss in kinetic energy की बात करें, डायरेक्ट वो फॉर्मूला यूज कर सकते हैं जो inelastic, perfectly inelastic collision के लिए हम लोग लिखते हैं। तो यहाँ पर यूज करें बच्चों डेल्टा के। देखो ध्यान देना, डेल्टा के की वैल्यू क्या हो जाएगी, half M one M two divided by M one. तो यहाँ पर जो फॉर्मूला हम लोग लिख रहे हैं, half M one M two by M one plus M two into U one minus U two का स्क्वायर, ऐसा लिख देते हैं। तो एक एम कैंसिल हो जाएगा ये टू से, चलो इस टू को अभी कैंसिल नहीं करते, half M by M U square को अलग कर दो, यहाँ पर टू बाई थ्री ऐसा कुछ आ गया। ठीक है बच्चों, हाफ एम you square ये इनिशियल काइनेटिक एनर्जी थी, अगर आप इसकी वैल्यू पुट करोगे थ्री तो three into two by three यानी कि टू जूल आएगा। Maximum loss in kinetic energy two हो गया, पहले थ्री था, टू जूल का लॉस हो गया तो बचेगा कितना, वन जूल, यानी कि इसमें जो maximum kinetic energy of the, sorry minimum kinetic energy of the system ये वन जूल के बराबर होगा। ये स्टेटमेंट सही है। सेकंड में लिखा है maximum elastic potential energy of the system is two joule, ये भी करेक्ट लिखा है। ठीक है, टू जूल का मैक्सिमम, जितना लॉस होगा उतना ही gain in elastic potential energy हो जाएगा। उसके बाद लिखा है momentum and total kinetic energy of the system are conserved at every instant. Every instant लिख दिया ना बच्चों, ये एवरी इंस्टेंट कंजर्व नहीं रहता, कोलिजन से पहले कोलिजन के बाद कंजर्व रहता है।
फिर देखो ये थर्ड इनकरेक्ट है, इसमें लिखा है ratio of kinetic energy to elastic potential energy of the system first decreases then increases. शुरुआत में काइनेटिक एनर्जी कम हो रही थी, इलास्टिक पोटेंशियल इंक्रीज हो रहा था जब दोनों कोलाइड करते हैं। जिस वक्त मैक्सिमम डिफॉर्मेशन होता है उस वक्त ये रेशियो घट करके मिनिमम हो जाएगा, क्योंकि काइनेटिक एनर्जी मिनिमम हो गई। उसके बाद फर्दर जब आगे बढ़ते हैं तो फिर से अब काइनेटिक एनर्जी की वैल्यू बढ़ने लग जाएगी और इलास्टिक पोटेंशियल एनर्जी कम होने लग जाएगा, तो बाद में ये रेशियो नीचे का जो टर्म है वो कम हो रहा है, तो बाद में ये रेशियो इंक्रीज हो जाएगा। ये करेक्ट आंसर लिखा है बच्चों, तो फर्स्ट सेकंड और फोर्थ इसका करेक्ट हो जाएगा। अब हम लोग आगे बढ़ते हैं। ये क्वेश्चन नंबर फाइव में देखो क्या लिखा है। At a certain moment, the photograph of a string on which a harmonic wave is traveling to the right is shown. ये वेव किधर जा रहा है? इस तरफ। Then which of the following is true regarding the velocities of point P, Q and R on the string? P, Q और R ये स्ट्रिंग के पार्टिकल्स हैं, उनकी वेलोसिटी का डायरेक्शन हमें देखना है। देखो बच्चों, ये वेव अभी इधर जा रहा है, यानी ये जो क्रेस्ट है मैक्सिमम डिस्प्लेसमेंट, ये कुछ समय के बाद यहाँ पहुंचेगा, ये अभी ऊपर जा रहा होगा, ये सब पार्टिकल्स ऊपर जा रहे होंगे और ये सब नीचे जा रहे होंगे। इधर के जो भी पार्टिकल्स हैं उनका मूवमेंट नीचे की तरफ हो रहा होगा। देखो ये मीन पोजीशन से ये डिस्टेंस और ये डिस्टेंस फिगर में इक्वल दिया है, यानी इसकी स्पीड और इसकी स्पीड भी सेम होगी, डायरेक्शन भी सेम, या आप कह सकते हो दोनों की स्पीड या वेलोसिटी सेम होगी। तो V Q equals to V R, ये तो सही है। P opposite direction में मूव कर रहा होगा और इसकी, क्योंकि ये मीन पोजीशन पर है, इसकी स्पीड मैक्सिमम। यहाँ पे लिखा है VP is upward, जबकि VP downward move कर रहा है, तो ये स्टेटमेंट पहला ऑप्शन गलत है, ये भी गलत है, या माइनस साइन लिखा है। और VP is greater than, अगर हम लोग मैग्नीट्यूड की बात करते हैं बच्चों, ये मैक्सिमम हो जाएगा, इन दोनों का स्पीड सेम है, ये थर्ड ऑप्शन भी करेक्ट होगा। अब हम लोग आगे बढ़ते हैं। ये देखो बच्चों, नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर सिक्स, इसमें लिखा है a parallel plate capacitor is charged and charging battery is then disconnected. अगर हम लोग डिस्कनेक्ट कर दे रहे हैं तो फिर चार्ज कांस्टेंट हो जाएगा। If the plates of the capacitor are moved further apart by means of insulating handles, दूर कर रहे हैं तो D को बढ़ा रहे हैं। देखो कैपेसिटेंस का formula epsilon naught A by D होता है, अगर आप D को इंक्रीज करोगे, D को बढ़ा रहे हैं ना, तो कैपेसिटेंस कम होता चला जाएगा। ठीक है, अब देखो पहले क्या लिखा है, charge on the capacitor increases, charge constant होगा, ये स्टेटमेंट गलत है। Voltage across the plate decreases, अगर हम लोग बात करते हैं Q equals to C V, इस फॉर्मूले की, Q constant है, C की वैल्यू कम हो गई है, वोल्टेज इंक्रीज हो जाएगा। इसमें क्या लिखा है, voltage across the plate decreases, ठीक है। फिर देखो यहाँ लिखा है कैपेसिटेंस इंक्रीजेस, ये भी गलत है क्योंकि कैपेसिटेंस तो डिक्रीज हो रहा है। Electrostatic energy stored in the capacitor increases. Energy हम लोग क्या लिखेंगे, Q square by two C. यहाँ ध्यान रखना है Q constant है, हाफ सी वी स्क्वायर मत लिखो आप, Q square by two C लिखो। Q constant है तो अब C की वैल्यू क्योंकि कम हो रही है, U की वैल्यू बढ़ जाएगी, इंक्रीजेस। इसका एक ही आंसर करेक्ट है, ऑप्शन नंबर फोर। अब हम लोग आगे बढ़ते हैं बच्चों। अब ये नेक्स्ट सेक्शन जिसमें इंटीजर टाइप क्वेश्चंस हैं। सबसे पहले क्वेश्चन नंबर वन की बात करते हैं। देखो ध्यान देना, इस क्वेश्चन में क्या लिखा है, in the figure a rod C D of length r by two and mass m kg is hinged at one of the end point D. यहाँ पर हिंज्ड है यानी इसके अबाउट ये ऐसे मूव कर सकता है, ठीक है। On the disc of mass m kg and radius r metre and is rotating smoothly about a fixed vertical axis AB with angular speed, कहीं लिखा एंगुलर स्पीड 26 रेडियन पर सेकंड, यानी ये ओमेगा दिया हुआ है। Rod remains in vertical position and rotates along with the disc about axis AB, यानी बिल्कुल स्मूथली ये रोटेट कर रहा है। ये अभी स्टेशनरी है, रॉड के रॉड जो है ये डिस्क के रेस्पेक्ट में स्टेशनरी है, ठीक है। At some moment the rod CD gets a very small impulse at point D. D point पर एक छोटा सा impulse दिया जाता है, due to which, due to air and due to which the rod falls on the disc. अब ये डिस्क पे ऐसे गिर गया along one radius and sticks to the disc as shown in the figure. एक रेडियस के अलोंग इस टाइप से फिगर टू के अकॉर्डिंग आ गया। New angular velocity of the disc is six n, then the value of n is. ध्यान देना बच्चों, ये जो कंडीशन दिया हुआ है इसमें हम लोग कौन सा कॉन्सेप्ट यूज करेंगे, law of conservation of angular momentum. दो अलग अलग फिगर हैं, इनिशियल और फाइनल एंगुलर मोमेंटम को इक्वेट करना है, बस इतना ही है। तो पहले हम लोग लिख दें I one omega one, जो मोमेंट ऑफ इनर्शिया होगी डिस्क के लिए M R square by two, और रॉड के लिए मास तो सेम है, डिस्टेंस are ही है, एम आर स्क्वायर, ठीक है। ऐसा जो अरेंजमेंट था ना, हर एक पार्टिकल ये आर डिस्टेंस पर है, तो ऐसा लिख दिया। बाद में देखो मोमेंट ऑफ इनर्शिया डिस्क का अनचेंज्ड है, लेकिन रॉड के लिए हम लोग क्या लिखेंगे, ऐसा फिगर है, रॉड यहाँ पर है, तो इसके सेंटर ऑफ मास से होकर पास होने वाले एक्सिस के अबाउट मोमेंट ऑफ इनर्शिया अगर आई सी एम है, जिसकी value m into length square by twelve है, लेंथ कितना आर बाई टू। तो पहले ये है, इसके अबाउट मोमेंट ऑफ इनर्शिया क्या होगा, ये डिस्टेंस अगर हम लोग d लिख दें, यहां से यहां तक आर बाई फोर होगा, तो ये थ्री आर बाई फोर। अब देखो ये वैल्यू यहाँ पे लिखेंगे आई सी एम, यानी m into R by two का square by twelve plus m into D square, D के बदले थ्री आर बाई फोर, और नया एंगुलर वेलोसिटी ओमेगा डैश। ठीक है बच्चों, अब इसको सॉल्व करने के बाद ओमेगा डैश की वैल्यू हो जाएगी एटीन बाई थर्टीन ओमेगा। जब आप सॉल्व करोगे ऐसा आ जाएगा। ओमेगा की वैल्यू क्या गिवन है, 26, तो ये 13 से 2 टाइम्स में कट जाएगा, 36 आ जाएगा, जिसको हम लोग 6 इंटू सिक्स लिख सकते हैं। अगर ये 6n है तो n की वैल्यू यहाँ क्या होगी बच्चों, n इंटू सिक्स लिखा है तो n इक्वल्स टू सिक्स हो जाएगा। तो देखो इस क्वेश्चन में हमें n फाइंड करना था, यहाँ पर n, n की वैल्यू क्या हो जाएगी 6। ये क्वेश्चन नंबर 1 सॉल्व हो गया। अब आगे बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर 2। देखो ध्यान देना, क्वेश्चन नंबर 2 में क्या लिखा है, the observer O sees the distance A B as infinitely large if the refractive index of liquid is mu one and that of the glass is mu two, then mu one by mu two is. ध्यान देना बच्चों, इस क्वेश्चन में क्या लिखा है, ये इन्फिनाइटली लार्ज अपीयर हो रहा है, इसका मतलब दोनों में से कोई एक पॉइंट इन्फिनिटी पर होगा। ठीक है, ये पॉइंट तो यहाँ पास में है, ये तो इन्फिनिटी पर होगा नहीं। अगर हम लोग यहाँ से बात करें, रे ऐसे आया और आफ्टर रिफ्रैक्शन अगर ये ऐसे स्ट्रेट पाथ पे इस लाइन के पैरेलल चला जाए तो इसको इन्फिनिटी से रे ऑफ लाइट आते हुए अपीयर होंगे। इसका मतलब ये बी पॉइंट इन्फिनिटी पर अपीयर होगा। बी का इमेज कहाँ बन रहा है, इन्फिनिटी पर। तो हमें क्या करना है, बस ऐसा मान लेना है कि ये फर्स्ट मीडियम, ये सेकंड मीडियम, ऑब्जेक्ट यहाँ है और फिर फाइनल इमेज इन्फिनिटी पे बन रहा है, पुट कर देते हैं। देखो फॉर्मूला क्या होता है, म्यू टू, म्यू टू भी यहाँ म्यू टू ही है, मतलब उसकी value divided by V, V infinity पर आएगा ना, minus mu one by U. अगर इसका रेडियस are है तो यहाँ से ए से बी का डिस्टेंस टू आर हो जाएगा, साइन कन्वेंशन भी यूज कर रहे हैं, equals to Mu two by minus mu one by, अब इसका जो रेडियस ऑफ कर्वेचर है वो आर है, यहाँ पर हम लोग माइनस साइन इसलिए ले रहे हैं क्योंकि रे इधर जा रहा है, डिस्टेंस इधर है, ठीक है। चलो ये टर्म तो कैंसिल हो गया, अब इसमें से आर भी कैंसिल हो जाएगा। जब आप सॉल्व कर लोगे तो mu one by mu two ये किसके बराबर आ जाएगा, टू के इक्वल, करेक्ट आंसर हो जाएगा टू। सिंपल है, आगे बढ़ेंगे। क्वेश्चन नंबर थ्री, एक बार इस क्वेश्चन को रीड कर लो, कैलकुलेट करना हम लोगों को। देखो क्वेश्चन में क्या लिखा है बच्चों, for a radioactive material its activity A and rate of change of its activity R are defined as A equals to minus dN by dt। तो एक्टिविटी ऐसे है and R equals to minus dA by dt, यानी A तो एक्टिविटी है और R क्या है, rate of change in activity, ठीक है, where N T is the number of nuclei at time t. Two radioactive sources P, P के लिए देखो मीन लाइफ दिया हुआ है टाउ एंड Q, इसके लिए मीन लाइफ डबल है, ठीक है। Have the same activity at t equals to zero, दोनों का इनिशियल एक्टिविटी सेम है, their rate of change of activity, यानी कि पहले A दोनों के लिए सेम था t equals to zero पर, अब t equals to two tau इस समय पर R की वैल्यू RP और RQ है, हमें RP और RQ का रेशियो फाइंड करना है। अगर ये n by E के टर्म में है तो n की वैल्यू फाइंड करनी, ठीक है। अब इस क्वेश्चन को सॉल्व करते हैं, तो नेक्स्ट स्लाइड आ जाए। यहाँ देखो पहले हम लोग ऐसा लिख दें, लैम्डा पी ये वन बाई टाउ हो जाएगा, ठीक है ना। मीन लाइफ क्या होता है, वन बाई लैम्डा के इक्वल होता है, और लैम्डा क्यू ये वन बाई टू टाउ। यहाँ तो कोई दिक्कत तो नहीं है, ठीक है। ऐसा लिखा है कि शुरुआत में दोनों की एक्टिविटी सेम है, एक्टिविटी होती है lambda N naught e to the power minus lambda t. अब अगर आप t equals to zero put करोगे तो ये टर्म वन हो जाएगा at t equals to zero. दोनों की एक्टिविटी सेम है, यानी lambda p into N P equals to lambda Q into N Q, ठीक है। चलो बच्चों अब देखो यहां से हम लोग रेशियो भी फाइंड कर सकते हैं, lambda P by Q, lambda P by lambda Q अगर आप फाइंड करोगे तो टू ऊपर चला जाएगा, टाउ कैंसिल हो जाएगा। यहां तक समझ में आया? अब हमें क्या फाइंड करना है, टाइम टू टाउ पर दोनों की rate of change in activity का रेशियो चाहिए, ठीक है बच्चों।
R P by R Q. एक बार आप ये समझ लो कि यहाँ पर लैम्डा पी का स्क्वायर क्यों आया, पहले ये मैं बता दूं। देखो एक्टिविटी यहाँ पर ए दिया हुआ है, आर की वैल्यू है minus d A by D T, तो पहले तो माइनस लिख दो, जब आप इसको डिफ्रेंशिएट कर रहे हो लैम्डा एन नॉट होगा, e to the power minus lambda T है, इसका डिफ्रेंशिएशन यही होगा। फिर चेन रूल लगाएंगे तो टी का जो कोफिशिएंट है यहाँ पर माइनस लैम्डा, वो इसमें मल्टीप्लाई हो जाएगा, तो minus minus plus lambda square. तो वही अब यहाँ पे लिख दिया lambda square N square e to the power minus lambda T. यहाँ पर टाइम को हम लोग टू टाउ लिख सकते हैं ना बच्चों, क्वेश्चन में लिखा हुआ है टू टाउ टाइम के बाद, ठीक है। फिर अब Q के लिए आप क्या लिखोगे, lambda Q square N Q e to the power minus lambda Q two tau. देखो ध्यान देना, इसके आगे हम लोग कैसे सॉल्व कर रहे हैं। R P by R Q equals to, सबसे पहले तो लैम्डा पी एन पी और lambda Q N Q equal है, तो इसको अगर आप एक लैम्डा पी को अलग कर दो, lambda P N P lambda Q N Q cancel हो जाएगा, एक लैम्डा पी और एक लैम्डा क्यू बाकी रह जाएगा, ठीक है। फिर देखो यहाँ पर e to the power ऊपर में क्या है, minus lambda P into tau, इसको वन लिख सकते हो, यानी e to the power minus two आएगा। नीचे देखो lambda Q into two tau, अगर यहां से आप देखो lambda Q into two tau one हो जाएगा, e to the power minus one. अब बहुत सिंपल हो गया, p by Q को हम लोग टू लिख देंगे और ये नीचे ई स्क्वायर ऊपर ई, तो नीचे ई रह जाएगा, एक ई कैंसिल हो जाएगा। अब ये क्वेश्चन में n by ई के फॉर्म में दिया है, n की वैल्यू टू हो जाएगी, सिंपल है। अब आगे बढ़ते हैं बच्चों, आगे ये क्वेश्चन नंबर फोर देखो, इस क्वेश्चन में क्या लिखा है, In the given figure, a string of linear mass density 3 into 10 to the power minus 2 kg per meter and length 1 meter is stretched by a force F equals to 3 minus kTn, where K is a constant and T is time in second. At t equals to 0, a pulse is generated at the end of P, at the end P of the string, यहाँ पर t equals to zero पर एक पल्स जनरेट हुआ, ये पल्स धीरे धीरे आगे की तरफ जाएगा। If the value of force becomes zero as the pulse reaches to Q, जब ये यहाँ से यहाँ पहुंचा फोर्स भी जीरो हो गया। And the value of K is five A newton per second, then find the value of A. ठीक है बच्चों, तो पहले हम लोगों को क्या फाइंड करना है, K, और K किसके बराबर है, फाइव ए के, तो बाद में सॉल्व करेंगे। अभी देखो जितने टाइम में यहां से यहां तक पल्स पहुंच रहा है उतने टाइम में फोर्स जीरो हो रहा है। आप फोर्स को जीरो कर दो और टाइम को टी नॉट मान लो। ठीक है, तो यहां से हमें टी नॉट मिल जाएगा थ्री बाई के, यानी इतना तो समझ में आ गया बच्चों कि पल्स को P से Q तक जाने में जो टाइम लगेगा वो कितना होगा, थ्री बाई के के इक्वल होगा। यहां तक समझ में आया? अब आगे बढ़ते हैं। देखो पल्स यहां से आगे जाएगा, तो जब पल्स यहां से आगे जा रहा है, वेलोसिटी का फॉर्मूला हम लोग लिखते हैं square root of T by mu. T यहां फोर्स है और mu mass per unit length. V को हम लोग dx by D T लिख सकते हैं। F की वैल्यू यहां पर गिवन है थ्री माइनस के टी और mu square root of mu है, इसको अभी म्यू ही रहने दो, three into ten to the power minus two, ऐसा आ गया। अब ये इक्वेशन है, इसको हमें सॉल्व करना है, टाइम की ये वैल्यू लेनी है। अब नेक्स्ट स्लाइड में इसी को सॉल्व करते हैं बच्चों। देखो हमारे पास क्या रिलेशन आया था, dx by d t is equals to square root of three minus k t by mu. Dx root mu, इसको इंटीग्रेट करते हैं, यहाँ पर square root of three minus k t और इसका लिमिट जीरो से टी नॉट, इसमें जीरो से लेंथ एल। ठीक है, क्वेश्चन में लेंथ वन मीटर गिवन है, तो ऐसा है। अब इसको सॉल्व कर लो जरा, square root of mu into x zero to L, यहाँ क्या हो जाएगा three minus k t, power half है, हाफ प्लस वन यानी थ्री बाई टू, नीचे भी थ्री बाई टू आएगा। और ध्यान देना यहाँ पर लीनियर रिलेशन है ना, तो t का जो कॉफिशिएंट है इससे डिवाइड करते हैं। अक्सर बच्चे जब इंटीग्रेट करते हैं ये टर्म भूल जाते हैं और इसके कारण आंसर गलत हो जाता है, तो इस चीज़ का आपको ध्यान रखना है बच्चों। फिर उसके बाद लिमिट जीरो से टी नॉट, अब इस थ्री रूट टू को इस तरफ ले आए, देखो ये तो L आ गया इंटू रूट म्यू, फिर थ्री बाई टू, और के है, के को इस तरफ आप लिख दो ऐसे, माइनस साइन था ना तो माइनस साइन हम लोग यहीं रहने देते हैं। पहले आप टी नॉट पुट करोगे टी नॉट पर तो ये टर्म ही जीरो था, इसी को जीरो करके तो हम लोगों ने टी नॉट फाइंड किया था, थ्री माइनस के टी को जीरो किया था, फोर जीरो था, है ना। फिर उसके बाद माइनस देंगे और लोअर लिमिट यहाँ जीरो पुट करोगे तो थ्री आएगा, three to the power three by two. L की वैल्यू है one, three by two mu, यहाँ पर ये square root of three into ten to the power minus two है, फिर के ये माइनस माइनस प्लस हो जाएगा, इसको थ्री रूट थ्री लिख सकते हैं। देखो थ्री से थ्री कट जाएगा, रूट थ्री से रूट थ्री कट जाएगा, के की वैल्यू हो जाएगी टू और ये टेन आएगा यानी कि ट्वेंटी, ठीक है। अब ये फाइव ए के इक्वल दिया हुआ है बच्चों, ए की वैल्यू फोर हो जाएगी, यानी उस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर हो जाएगा फोर। अब हम लोग आगे बढ़ेंगे। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर फाइव। थोड़ा ये लेंदी क्वेश्चन है लेकिन बहुत ज़्यादा मुश्किल नहीं है, ध्यान से समझना। इस क्वेश्चन में क्या लिखा है, two moles of a monoatomic ideal gas is taken through a cycle cyclic process as shown, ठीक है। अब यहां पर process C A follows P T equals to P into T equals to constant, यानी ये एक पॉलीट्रॉपिक प्रोसेस है जिसमें प्रेशर और टेम्परेचर का प्रोडक्ट कांस्टेंट है। अब अब अगर इसकी एफिशिएंसी दी हुई है one minus three x divided by twelve L N T plus fifteen L N two plus fifteen, then find the value of x. हमें ये x find करना है बच्चों, ठीक है। तो देखो अब इसको सॉल्व करते हैं। ये जो A से B तक के लिए है, यहाँ पर टेम्परेचर इसको T not, इसको टू टी not मान लेते हैं, यहाँ पर प्रेशर P not और इसको टू पी not मान लेते हैं, ठीक है। अब देखो ध्यान देना, इस पॉइंट पर प्रेशर कांस्टेंट है A से B के लिए, फिर B से C में टेम्परेचर कांस्टेंट है, यहां से यहां तक PT constant है, ठीक है बच्चों। हमें क्या फाइंड करना है, एफिशिएंसी फाइंड करनी है, और एफिशिएंसी का फॉर्मूला होता है net work done divided by Q positive, यानी जितना हीट एनर्जी सिस्टम को दिया गया है, जितना रिलीज हो रहा है उससे कोई मतलब नहीं। तो यहां पर हमें Q positive चाहिए। अब देखो एक बार, A से B में अगर हम लोग बात करते हैं, प्रेशर कांस्टेंट है, टेम्परेचर इंक्रीज हो रहा है, यानी A से B के लिए डेल्टा U positive हो जाएगा, इंटरनल एनर्जी बढ़ेगा।
फिर देखो प्रेशर कांस्टेंट, टेम्परेचर बढ़ रहा है, टेम्परेचर इंक्रीज हुआ तो वॉल्यूम भी इंक्रीज होगा, टेम्परेचर डबल वॉल्यूम डबल, यानी वर्क डन पॉजिटिव। तो ए से बी में वर्क डन भी पॉजिटिव, डेल्टा यू भी पॉजिटिव, इसके लिए क्यू पॉजिटिव होगा। अब हम लोग बी से सी की बात करें तो बी से सी में टेम्परेचर कांस्टेंट है, डेल्टा यू जीरो हो जाएगा, लेकिन बी से सी में प्रेशर हाफ हुआ, प्रेशर हाफ हो रहा है ना, तो वॉल्यूम डबल हो जाएगा, क्योंकि ये आइसोथर्मल प्रोसेस है, टेम्परेचर कांस्टेंट, तो PV equals to constant, pressure half, volume double, volume double यानी वर्क डन पॉजिटिव। अगर हम लोग Q की बात करें तो Q होता है delta U plus work done, ये टर्म है जीरो, ये टर्म है पॉजिटिव, यानी ये पॉजिटिव आ जाएगा, B से C का पॉजिटिव, ठीक है। अब C से A की बात करते हैं, एक बार ध्यान दो बच्चों, C से A के लिए टेम्परेचर कम हो रहा है, क्योंकि टेम्परेचर कम हो रहा है इसका मतलब इंटरनल एनर्जी डिक्रीज हो रही होगी, और इंटरनल एनर्जी डिक्रीज होने का मतलब डेल्टा यू नेगेटिव होगा। सी से डी की बात, सी से ए की बात कर रहे हैं, ठीक है। डेल्टा यू तो नेगेटिव आ गया। अब वर्क डन की बात करते हैं। देखो यहां पर प्रेशर और टेम्परेचर का प्रोडक्ट क्या है, कांस्टेंट है, ठीक है ना। तो हम लोग एक रिलेशन लिख लें, PT is equals to constant और PV is equals to nRT होता है। अगर आप यहाँ पर T के बदले वन बाई पी पुट कर दोगे तो ये आ जाएगा P square V is equals to constant. समझ में आ रहा है? T जो है ना, T को आप P इंटू we के प्रोपोर्शनल लिख सकते हो। यहां पर आप लिख दो T के बदले PV, तो P square into V आ जाएगा। अब देखो इस ग्राफ में P इंक्रीज हो रहा है, C से A तक P डबल हुआ, P इंक्रीज हुआ, V डिक्रीज होगा, वॉल्यूम कम हो रहा है, कंप्रेशन हो रहा है, work done by gas negative हो जाएगा। तो इसमें डेल्टा U भी नेगेटिव है, वर्क डन भी नेगेटिव है, तो आप कह सकते हो कि delta Q from C to A negative होगा। तो इसको हम लोग नहीं लेंगे, A से B और B से C का जो टोटल हीट एनर्जी है उसको हमें कंसीडर करना पड़ेगा। तो अब आपको इतना समझ में आया कि वर्क डन में तो ये A B, B C, C A तीनों का हमें कंसीडर करना है बच्चों, लेकिन जब हम लोग Q पॉजिटिव की बात कर रहे हैं तो सिर्फ A से B और B से C को ही कंसीडर करेंगे। ये समझ में आया? अब इसके बाद सॉल्व करना स्टार्ट करेंगे।
देखो हमें क्या करना है बच्चों, ए से बी, बी से सी और सी से ए का वर्क डन फाइंड करना है। A to B N R delta T लिख सकते हैं ना, आइसोबेरिक प्रोसेस है, पी डेल्टा वी या N R delta T, two T naught minus T naught, N R T naught. ये हो गया ए से बी का वर्क डन। अगर बी से सी की बात करें तो बी से सी आइसोथर्मल प्रोसेस है बच्चों, फॉर्मूला होता है एन आर टी, यहाँ टेम्परेचर टू टी नॉट है, फिर log V final by V initial. देखो ए बी से सी में प्रेशर हाफ हो रहा है, जरा देखो यहाँ पर टू पी नॉट, यहाँ पे P naught, temperature constant, pressure half हो रहा है तो वॉल्यूम डबल हो रहा होगा। इसका मतलब आप इसको लिख सकते हो two N R T naught log two. कोई दिक्कत तो नहीं है। अब सी से ए, ये पॉलीट्रॉपिक प्रोसेस है। पॉलीट्रॉपिक प्रोसेस का जो हमारे पास रिलेशन आया था P square V is equals to constant, या आप कह सकते हो P into V to the power half equals to constant. ठीक है, तो PV to the power alpha equals to constant का फॉर्म हो, अल्फा की वैल्यू यहां पर क्या आ गई बच्चों, वन बाई टू। जैसे एडियाबैटिक प्रोसेस में हम लोग वर्क डन का फॉर्मूला लिखते हैं, वैसे ही पॉलीट्रॉपिक प्रोसेस में वर्क डन का फॉर्मूला होता है minus N R delta T by alpha minus one. अगर ये एडियाबैटिक होता है तो गामा माइनस वन और पॉलीट्रॉपिक प्रोसेस में अल्फा माइनस वन, इतना ही फर्क है। डेल्टा टी देखो सी से ए तक जा रहे हैं, delta T minus T naught आएगा, और हाफ माइनस वन करोगे तो ये भी माइनस हाफ आएगा, माइनस से माइनस कट जाएगा, एक माइनस रह जाएगा। तो इसकी जो वैल्यू है वो मैं आपको यहाँ लिख के बताता हूँ। वर्क डन सी से ए के बीच क्या हो जाएगा, minus two N R T naught. देखो ये है एन आर टी नॉट, ये है minus two N R T naught और ये दिया हुआ है, यानी नेट वर्क डन हमें मिल जाएगा बच्चों। और अब हम लोग अगले स्लाइड में सॉल्व करते हैं।
अगर एफिशिएंसी की बात करें, नेट वर्क डन, और यहाँ पर आएगा Q A to be और बी टू सी। पहले एन आर टी नॉट है, फिर two N R T naught log two, फिर minus two N R T naught, इतना दिया हुआ है। अगर ए से बी बात करें, ये कैसा है, आइसोबैरिक प्रोसेस है, प्रेशर कांस्टेंट है, तो हम लोग लिख सकते हैं N C P delta T. Monoatomic gas के लिए सी पी की वैल्यू क्या होती है, फाइव बाई टू, और डेल्टा टी कितना हो जाएगा, टी नॉट। ये सॉल्व हो गया। फिर क्यू बी सी, बी से सी आइसोथर्मल प्रोसेस है, जितना ये वर्क डन है उतना ही डेल्टा क्यू होगा, क्योंकि डेल्टा यू तो जीरो होता है। आइसोथर्मल प्रोसेस में इंटरनल एनर्जी में कोई चेंज नहीं आता, तो वर्क डन के बराबर हो जाएगा, और वर्क डन ये लिखा है, यही आप लिख दो two N R T naught log two, हो गया। एन आर टी नॉट सब में कैंसिल होगा। देखो अब हमारे पास रिजल्ट क्या आएगा, यहाँ पर माइनस टू है, यहाँ पर प्लस वन है, यानी minus one plus two log two divided by, यहाँ पर फाइव बाई टू है और यहाँ पर टू लॉग टू है, एलसीएम ले लेते हैं। अब ये टू ऊपर चला जाएगा, minus two plus four log two divided by five plus four log two. ठीक है बच्चों, अब अगर आप इसमें फाइव, नीचे फाइव है ना, फाइव प्लस और फाइव माइनस कर दो, तो इस टर्म के साथ डिवाइड करोगे वन आएगा। उसके बाद ये माइनस सेवन है, seven divided by five into four, sorry five plus four, five plus four log two ऐसा लिखा है। अब जो आंसर है वो किस फॉर्म में दिया है, सेवन इंटू थ्री अगर आप लिख देते हो, ठीक है। देखो seven into three divided by, अब इसको भी थ्री से मल्टीप्लाई कर दो, fifteen plus twelve log two, ऊपर में यहाँ पर थ्री एक्स लिखा है, बाकी टर्म ऐसे ही है, तो थ्री एक्स कहने का मतलब बच्चों x की वैल्यू यहाँ क्या हो जाएगी, सेवन। तो इस क्वेश्चन का आंसर सेवन हो जाएगा। अब हम लोग आगे बढ़ेंगे।
तो ये था बच्चों क्वेश्चन नंबर फाइव, इस फॉर्म में लिखा है। देखो टू मोल्स था, हालांकि एन कट गया, मोनोएटॉमिक था और मोनोएटॉमिक के लिए हम लोगों ने सीपी की value five by two R use कर लिया था। यहाँ पर थ्री इंटू सेवन आएगा, आंसर सेवन हो जाएगा। अब आगे बढ़ेंगे, क्वेश्चन नंबर सिक्स। देखो बच्चों ये भी थोड़ा सा आ, अच्छा क्वेश्चन है, वक्त आपको इसमें ज़्यादा लग सकता है लेकिन बहुत ज़्यादा कॉम्प्लिकेटेड क्वेश्चंस नहीं है, ठीक है। बस ध्यान से समझना है कि हमें फाइंड क्या करना है, उसके बाद आपके लिए बहुत इजी लगेगा बच्चों ये क्वेश्चन। देखो इसमें क्या लिखा है, a square loop of size two centimetre with a capacitor of capacity one microfarad is located centrally between two long current carrying wires separated by a distance six centimeter as shown in the figure. ठीक है, फिर देखो आगे क्या लिखा है, when current in wires in opposite direction, current एक में इधर है दूसरे में इधर है, is I equals to five sin omega five sin fifty pi t। अब देखो ये करंट का डायरेक्शन भी बदल रहा है साइन्यूसॉइडली, इसका मतलब क्या हुआ कि जब इसमें करंट ऊपर होगा इसमें करंट नीचे, जब इसमें करंट नीचे होगा तो इसमें करंट ऊपर। ये आपको समझ में आया? मतलब फिगर में जो डायरेक्शन दिया हुआ है वो एक पर्टिकुलर इंस्टेंट का डायरेक्शन है, ऐसा नहीं कि हर वक्त इसी डायरेक्शन में और हर वक्त इसी डायरेक्शन में। बस इससे आपको इतना समझ में आ जाएगा कि दोनों वायर के बीच जो करंट फ्लो हो रहा है, दोनों वायर में जो करंट फ्लो हो रहा है, ये दोनों करंट अपोजिट डायरेक्शन में होंगे हमेशा, और ये इन्फिनाइटली लॉन्ग है, वेरी लॉन्ग, यहाँ लिखा है ना इन्फिनाइटली लॉन्ग वायर्स है, ठीक है। तो करंट ये साइनुसॉइडली चेंज हो रहा है, then maximum value of the current in square loop is 10 to the power minus k pi square log 2 amperes, find the value of k minus 2। पहले तो k find करेंगे फिर k minus 2। देखो बच्चों इतना तो समझ में आ रहा है कि करंट बदल रहा है, इसके थ्रू फ्लक्स चेंज होगा, फ्लक्स चेंज होगा तो एक ईएमएफ जनरेट होगा, ईएमएफ के कारण करंट फ्लो होगा, क्योंकि ये कैपेसिटर है तो आप क्या लिख सकते हो, dq by dt equals to current. यहां तक समझ में आ रहा है? अब इस करंट की मैक्सिमम वैल्यू ये गिवन है, हमें करंट की मैक्सिमम वैल्यू फाइंड करनी है। तो चलो अब इस क्वेश्चन को सॉल्व करते हैं। देखो बच्चों थोड़ा सा कैलकुलेशन है, मैं आपको समझा दूं। अगर हम लोग यहां पर करंट I मान रहे हैं, एक छोटा सा स्ट्रिप कंसिडर कर लो, जो x distance पर है और dx यहाँ पर ये जो आप कह लो dx thickness है, ठीक है। देखो ध्यान देना बच्चों, एक वायर है, इस वायर के कारण मैग्नेटिक फ्लक्स का जो डायरेक्शन होगा या मैग्नेटिक फील्ड है डाउनवर्ड है। ये दूसरा वायर है, इसके कारण भी उसी डायरेक्शन में होगा, ठीक है, क्योंकि ये सिमेट्रिकली है। इससे भी डिस्टेंस देखो, ये सिक्स है, यहाँ पे टू, टू से फोर, इसके लिए भी टू से फोर। तो हम लोग ऐसा कह सकते हैं कि एक ये जो लूप है इससे जितना फ्लक्स एक वायर का होगा दूसरे वायर के कारण भी उतना ही फ्लक्स होगा, यानी नेट फ्लक्स के लिए हमें डबल करना पड़ेगा, ठीक है बच्चों। तो चलो देखो, अभी अगर हम लोग फ्लक्स फाइंड करना चाहें, ये साइड को आप ए मान लो, ये लेंथ जो कि टू सेंटीमीटर गिवन है क्वेश्चन में, तो ए ये हो गया, थिकनेस dx, area क्या हो जाएगा ए dx, ठीक है। मैग्नेटिक फील्ड की बात करें, एक वायर के कारण मैग्नेटिक फील्ड होता है mu naught I by two pi x, ठीक है, तो बी इंटू ए आ गया। अब अगर आप इसको इंटीग्रेट कर दोगे, ये डिस्टेंस ए मान लो और ये डिस्टेंस टू ए, ए से टू ए के लिए, तो हमें एक वायर के कारण फ्लक्स मिल जाएगा। इसको डबल कर दे तो दोनों वायर के कारण फ्लक्स मिल जाएगा। यहां तक समझ में आया? ये टू से तो ये टू कैंसिल होगा, mu naught I A by pi, ये तो कांस्टेंट है, बाहर आ जाएगा, mu naught I A by pi, d x by x क्या होगा इसका integration, log x, upper limit two a, lower limit a, तो ये हो जाएगा log two a by a, यानी log टू, ठीक है। ये हमें क्या मिल गया, फ्लक्स मिल गया दोनों वायर के कारण। अब देखो इसमें फ्लक्स तो मिल गया, इतना आया, इसमें चेंज क्या होगा, सिर्फ ये करंट चेंज होगा। ध्यान से समझना बच्चों, ईएमएफ को हम लोग लिखते हैं d phi by d t, ठीक है, ये फ्लक्स आ गया। कैपेसिटर के अक्रॉस जो पोटेंशियल ड्रॉप होगा उसको C इंटू ई लिख सकते हैं। और अब इसमें जो करंट फ्लो हो रहा है उस करंट को हम लोग dq by D T लिख सकते हैं। C constant है तो C dE by D T, और जब आप ये टर्म लिखोगे तो आ जाएगा minus C d two phi by d t square. इसका मतलब क्या है बच्चों, हमें फाई को दो बार डिफ्रेंशिएट करना है। Mu naught A by pi into log two constant है, तो इसी को मैं यहां पर ऐसे लिख दूं, ध्यान से समझना, हाँ, minus C mu naught I A, sorry I को तो डिफ्रेंशिएट करना है, mu naught A by pi log two. तो एक्चुअली हमें इस करंट को डबल डिफ्रेंशिएट करना है, बस। यहां तक समझ में आ गया? यही था मेन कॉन्सेप्ट। अब तो आई की वैल्यू दिया हुआ है, डिफ्रेंशिएट करेंगे आंसर आ जाएगा बच्चों। क्वेश्चन देख करके ऐसे भले लग सकता है कि ये क्या क्वेश्चन है, बहुत कॉम्प्लिकेटेड होगा, लेकिन बेसिक इतना ही है कि आपको फ्लक्स फाइंड करना है, पोटेंशियल मिलेगा, पोटेंशियल से चार्ज मिल गया, डिफ्रेंशिएट किया, करंट मिल गया, बस। अब देखो, अब इसके बाद का जो टर्म है थोड़ा मिटा करके इसी स्लाइड में सॉल्व कर देते हैं, इसको अब मिटा देते हैं। देखो हमें क्या करना है, इस टर्म को डबल डिफ्रेंशिएट करना है और ये है करंट की वैल्यू, तो I की वैल्यू हो जाएगी C mu naught A log two by pi. यहाँ एक माइनस साइन है, माइनस साइन मैंने लिखा नहीं है जानबूझ के, चलो अभी लिख देते हैं, वो प्लस हो जाएगा। देखो चलो अभी माइनस, हाँ देखो ये फाइव है, फाइव रहेगा। साइन को दो बार डिफ्रेंशिएट करना है, एक बार डिफ्रेंशिएट करोगे तो आएगा 50 पाई कॉस ओमेगा टी या कॉस 50 पाई टी, ठीक है। फिर दोबारा डिफ्रेंशिएट करेंगे तो माइनस आ जाएगा क्योंकि कॉस का डिफ्रेंशिएशन माइनस में आता है। अब यहां पर साइन आ जाएगा 50 पाई टी और फिर इसका जो कोफिशिएंट है वो भी एक बार आएगा, ऐसा बन जाएगा। ये समझ में आया बच्चों? दो बार डिफ्रेंशिएट करना है। अब ज्यादा कुछ नहीं है, ये तो वेरिएबल हो गया, हमें इसकी वैल्यू चाहिए। अब इसको आप I naught sine omega t लिख दो, हमें एक्चुअली I not की वैल्यू फाइंड करनी है, C mu naught A log two into five into two five zero zero pi square divided by pi, ठीक है।
जब आप म्यू नॉट की वैल्यू पुट करोगे ना इंटू फोर पाई के टर्म में, four pi into ten to the power minus seven, तो पाई से पाई कट जाएगा, यहाँ पाई स्क्वायर आएगा। इसको सॉल्व करके जो रिजल्ट आता है, बहुत ज़्यादा मुश्किल नहीं है बच्चों। सी की value ten to the power minus six, mu naught by pi, इसको आप four into ten to the power minus seven लिखोगे, ए की वैल्यू टू बाई हंड्रेड लिखोगे, लॉग टू वैसे ही है लॉग टू के फॉर्म में, ठीक है बच्चों। यहाँ पर जो ये फाइव और ट्वेंटी फाइव इन सबको मल्टीप्लाई करके ये ten to the power minus ten आ जाएगा, ठीक है। तो ये वैल्यू कितनी आ गई, ten to the power minus ten pi square log two. अब देखो हमें क्या फाइंड करना है, k minus two find करना है और k की वैल्यू यहाँ पर टेन आ गया है, तो k minus two आ जाएगा एट। आंसर क्या होगा, एट, ठीक है बच्चों। तो ये ध्यान रखना है कि इस तरह के क्वेश्चंस जो होते हैं काफ़ी टाइम लेते हैं, तो ऐसे क्वेश्चंस को आप तभी अटेम्प्ट करो जब बाकी सारे क्वेश्चंस हो चुके हैं और दूसरा आपके पास टाइम हो, ठीक है बच्चों। ये क्वेश्चंस, कुछ एक क्वेश्चंस एग्जाम में जानबूझकर ऐसे दिए जाते हैं ताकि बच्चे को उस क्वेश्चन में टाइम लगे। अकलमंदी ये इसी में है बच्चों कि अगर हमारे पास टाइम है और बाकी क्वेश्चंस हम लोग सॉल्व कर सकते हैं तो हम लोग बाकी क्वेश्चंस पहले सॉल्व करेंगे, जब सारे क्वेश्चंस हो जाएं फिर आप इस क्वेश्चन पे आओ, ठीक है बच्चों। आ, तो अब आपको ये टोटल तो ख़त्म हो गया, सारे क्वेश्चन सिक्स थे। जो भी इस क्वेश्चन से रिलेटेड, इस पेपर से रिलेटेड आपके डाउट्स होंगे वो क्लियर हो गए होंगे बच्चों। आपके जो एग्ज़ाम है सिर पर है, जैसा कि मैंने शुरुआत में ही कहा, तो आपके अच्छे मार्क्स की शुभकामनाओं के साथ ये लेक्चर आज का यहीं ख़त्म करते हैं बच्चों। आप सब अपना ख्याल रखो और एग्ज़ाम के लिए all the best. Thank you.